नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bright future में। आज है चार जनवरी। आज कक्षा तीन से पाँच में गणित विषय का गृह कार्य आया है। कार्य पत्रक है तिरपन। इसमें कुल तीन प्रश्न हैं। हम एक एक करके इन तीनों प्रश्नों को हल करेंगे। तो बढ़ते हैं पहले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या एक, बाटों को वस्तुओं के भार से मिलान कीजिए। तो पहले का मिलान इसमें किया गया है हज़ार ग्राम टमाटर, दूसरे का मिलान है 500 ग्राम के साथ में हज़ार ग्राम हरी मिर्च प्लस 200 ग्राम भिंडी प्लस 200 ग्राम पालक। तीसरा है एक किलोग्राम, दो ग्राम और 50 ग्राम, तो इसका होगा एक हज़ार पचास ग्राम केले। चौथा है पाँच किलोग्राम, इसका होगा दो किलोग्राम आलू और तीन किलोग्राम प्याज। प्रश्न संख्या दो, सारणी में दिए गए भार को तोलने के लिए बाटों का प्रयोग कीजिए। इसका पहला है छः किलोग्राम और 500 ग्राम, तो हमने इसमें एक लिया है पाँच किलोग्राम का, एक लिया है एक किलोग्राम का, दो लिए हैं 200 ग्राम के, एक लिया है 100 ग्राम का और 500 ग्राम का एक भी नहीं लिया। दूसरा है आठ किलोग्राम और 350 ग्राम, यहाँ पाँच किलो का एक बाट है और एक किलो के तीन बाट लिए हैं, 200 ग्राम का एक बाट लिया है, 100 ग्राम का एक बाट लिया और 50 ग्राम का भी एक बाट लिया है। तीसरा है तीन किलोग्राम 450 ग्राम, इसमें एक किलो के तीन बाट, 200 ग्राम के एक बाट, 100 ग्राम का दो बाट, 50 ग्राम का एक बाट लेंगे। 850 ग्राम, इसमें 200 ग्राम के तीन बाट, 100 ग्राम के दो बाट और 50 ग्राम के एक बाट लेंगे। एक किलोग्राम 250 ग्राम, इसमें एक किलोग्राम का एक बाट, 200 ग्राम का एक बाट, 100 ग्राम का एक भी बाट नहीं लेंगे और 50 ग्राम का एक बाट लेंगे। अगला है पाँच किलोग्राम 450 ग्राम, इसमें पाँच किलो का एक बाट, एक किलो का एक भी बाट नहीं लेंगे, 200 ग्राम का एक बाट, 100 ग्राम का दो बाट, 50 ग्राम का एक बाट लेंगे। अगला प्रश्न है तीन, सत्य असत्य पर सही का चिन्ह लगाइए। तीसरे का पहला है एक किलोग्राम शक्कर बराबर 250 ग्राम शक्कर के चार पैकेट, ये सत्य है। दूसरा है समान आकार की लकड़ी व बाट का भार बराबर होता है, असत्य। तीसरा है ग्राम इकाई को किलोग्राम में बदलने के लिए ग्राम इकाई संख्या में हज़ार का भाग लगा देते हैं, इसका आंसर है सत्य। चौथा है नीचे दिए गए बाट मिलाकर दस किलोग्राम भार के बराबर है। इसका उत्तर है असत्य। पांचवा है, सौ ग्राम एक किलोग्राम का दसवां भाग होता है। इसका उत्तर है असत्य। छठा है, एक किलोग्राम पाँच सौ ग्राम भार को एक सही एक बटा दो किलोग्राम भी कहते हैं। इसका उत्तर है असत्य। हमने तीनों प्रश्न पूर्ण कर लिए हैं। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।